आज की जो बात आप लोगों के साथ शेयर करनी है, रंजना प्रिंस और sachin manisha इन लोगों के ऊपर है। आंटी जी ने तो ऐसा तड़का लगाया है ना कि वो बात ना करी तो फिर बात ही नहीं रहेगी। ऐसा घर का जो माहौल है ना, अगर बना के रखोगे तो भैया हॉस्टल और घर में कोई फर्क नहीं लगेगा बच्चों को। फिर बच्चे आपको वर्डन ही मानेंगे, भैया माँ और बाप मानने की गलती नहीं करेंगे, ठीक है। और मेन चीज़, कैमरा लेके प्रिंस कहीं भी मत घुस जाया करो। अपने फैमिली में अपने पेरेंट्स की इतनी तो रिस्पेक्ट करो कि उनके वो बेडरूम में हैं, बेड पे हैं, आप वहीं पर कैमरा लेके पहुंच जाते हो। थोड़ा बहुत सेंस लगाओ, शादी हो गई है, बच्चे नहीं हो छोटे से, ठीक है ना। अपनी अपनी आपकी वाइफ ने जो आज आवाज़ उठाई है ना, मुझे उस बात पे ज़रूर कुछ कहना है, तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरा देखिएगा। और करने से पहले एक बात और आपको बता देती हूँ, manisha ने जो आज बात कही है सचिन के लिए, फिर से उसने अपने शब्दों को दोबारा से रिपीट किया है कि मेरे पति को अगर किसी ने कुछ कहा तो मैं फाड़ के रख दूंगी। तो भैया आज इस बारे में भी बात करेंगे, तो पूरा वीडियो देखने के बाद ही कमेंट कीजिएगा। तो चलो करते हैं वीडियो स्टार्ट। एवरीवन, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका मेरे चैनल में जिसका नाम है taruna with pammi। मैं तरुणा स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल में। आशा करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे, मैं भी ठीक हूँ। तो आज की जो वीडियो है ये हमेशा से मैं कहती हूँ वीडियो के अकॉर्डिंग रिएक्शन होता है, तो जैसा वीडियो ऐसा रिएक्शन। तो आज का जो वीडियो मैंने देखा है आ, sachin manisha का और प्रिंस और रंजना का जो मैंने आज वीडियो देखा है, तो मैंने सोचा दो वीडियो दोनों ही चैनलों की बात एक वीडियो में मैं कर देती हूँ। अलग अलग बनाना, फिर जो मेरे व्यूवर्स हैं फिर वो मतलब मैं नहीं चाहती उनको थोड़ी सी भी मतलब परेशानी हो। जो बात उनकी है, जो बात मेरी है, मैं एक ही वीडियो में कह देना चाहती हूँ। और आज मैं यहाँ इस साइड इसलिए बैठी हूँ क्योंकि उस रूम में कुछ मेहमान आए हुए हैं जिसमें मैं अपना सेटअप रहता है मेरा, तो आज मुझे यहाँ पर आकर वीडियो शूट करना पड़ रहा है। तो कोई बात नहीं, तो मैं आपको आज बता देती हूँ। पहले मैंने वीडियो देखा था सचिन का, तो सचिन का जो मैंने वीडियो तो सचिन का जो मैंने वीडियो देखा था, उस वीडियो को देखने के बाद मुझे ऐसा लगा जो कि एज अ एक manisha जो एक बात कह रही हैं कि अगर मेरे हस्बैंड के ऊपर किसी ने कुछ कहा या कुछ बोला तो मैं उन्हें फाड़ के रख दूंगी। तो ये वाला जो लाइन है ना, ये manisha ने काफ़ी टाइम पहले बोली थी। आ, किनके लिए बोली थी ये तो आप अच्छी तरीके से जानते हैं, और ये बोली गई थी जिया सास्वत के लिए क्योंकि उनके बीच में कुछ controversy चल रही थी, तो उनके लिए ये बात बोली गई थी। तो जब manisha ने इस बात को बोला तो क्योंकि अभी आपको पता है कामिनी सिंह के और controversy हुई है सचिन की, क्योंकि उन दो उनके घर के मैटर के अंदर सचिन कूद पड़े हैं और ये बोला है कि मैंने किसी से कोई लेना देना नहीं था, कोई किसी मैंने किसी को बुलाया नहीं, तो वो कैसे चला आता, और इतने टाइम की वीडियो मैंने देखी नहीं, मेरे पास टाइम नहीं होता वीडियोस देखने का। इन्होंने बोला है कि मैंने जब वो वीडियो देखा, उस वीडियो को देखने के बाद मुझे बहुत गुस्सा आया, और गुस्सा इस लेवल का आया कि मैंने डायरेक्ट अपना रिएक्शन है जो दे दिया, क्योंकि उनको ऐसा लगता है जो इनकी कामिनी की जो दौरानी है, कामिनी की जो दौरानी है वो सही है और कामिनी गलत है, इस तरीके से करके इन्होंने, आप सब जानते हैं, आप सबने देखा होगा controversy रही इस वीडियो में, और इसके ऊपर बहुत ज़्यादा ट्रॉलिंग हुई है सचिन की। सचिन को तो ट्रॉलिंग इसलिए भी की जाती है क्योंकि सचिन कहते हैं मुँह फट है, मुँह फट मुँह फट इंसान है, जो उसके मुँह पे आता है वो बोल देता है।
और ऐसे ही कुछ बातें आंटी ने भी कही थी कि भाई हम अपने पेट में नहीं रखते हैं, हमारे जो मुंह पे आता है वो हम बोल देते हैं। तो भैया जिनके मुंह पे जैसी आएगी वो वैसे बोलेगी, तो controversy तो उनके साथ चलेगी चलेगी। तो इसमें आंटी जी और उनका बेटा जी कुछ भी करे तो क्या ही कह सकते हैं। तो चलो ये बात तो रही यहाँ तक की कि manisha उनको जवाब देने के लिए कर दिया गया है बिल्कुल मना कि आप अपनी तरफ से कुछ मत कहिएगा, और अगर वहाँ से रिएक्शन आता है या अगर सचिन कुछ बोलते हैं, क्योंकि manisha को वो लोग बहन मानते हैं, तो उस बहन के नाते से उन्होंने बोला है कि आप किसी के बीच में भी मत पड़िएगा। पर manisha ने ये बात कही है, अगर मैंने ये हक किसी को भी नहीं दिया है कि मेरे हस्बैंड को कोई कुछ उल्टा सीधा बोल जाए, तो बहन manisha मैं आपको सिर्फ इतना बता दूं, आपके हस्बैंड को भी कोई हक नहीं बनता कि आप किसी के बारे में बोलें। घर की controversy आप लोग दिखाते हैं, लोग बहुत ज़्यादा उससे पहले ही भड़के हुए हैं कि आप अपने घर में एकता नहीं बना के रख रहे हैं, लोगों को सबक सिखाने चले हैं सोशल मीडिया पर बैठकर, ये बोल रहे हैं कि वो बात इस तरीके से हो रही है, वो बात उस तरीके से हो रही है। तो कहते हैं ना, पहले अपने घर में झांको, अपने घर से शुरुआत करो, तभी आप जाके सोशल मीडिया पे या समाज में एक अच्छा मैसेज दे सकते हैं। शुरुआत अपने आप से करनी होती है, अपने घर से करनी होती है, तभी आप जाके बाहर लोगों को ज्ञान दो तो ज़्यादा अच्छा लगता है। तो रही बात कुछ इस तरीके की इनकी रही sachin और manisha की, तो इसी इसी के अंदर मैं ऐड कर देती हूँ prince की बात भी, जो कि आज रंजना, जिसको लोग बोलते थे ओवर एक्टिंग की दुकान है न, आ, अपनी जिठानी की नकल करती है और ओवर एक्टिंग से बोलती है, तो आज जो रंजना ने बोला, सलूट है रंजना कि अपने लिए बोलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और सोशल मीडिया हो चाहे कोई भी प्लेटफॉर्म हो, जब आपकी ट्रॉलिंग होती है, जब आपको लोग गलत वे में लेके चलते हैं, तो मुंह पर टेप लगा के शर्म की घूंघट ओढ़कर अपनी बात को रखना मुझे नहीं लगता किसी भी हद तक सही है। जब आपके ऊपर सवाल उठे हैं तो आपने अगर उस कमेंट को देखा है या फिर आपको दिखाया गया है या फिर मेरी वीडियो आप तक पहुंची है, तो मुझे मैंने बना मेरा वीडियो बनाने का मकसद ही होता है कि आपको सही और गलत का अनुभव हो सके, क्योंकि आप अपना वीडियो बना रहे हो, अपना वीडियो किसको गलत लगता है, किसी को भी गलत नहीं लगता है। तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर आपको मेरी वीडियो देखने के बाद इस चीज़ को रियलाइज़ हुआ है कि जो बात हुई है वो सही है या गलत है, तो उसी के पॉइंट पे आपने अपना बात को रखा, ऑडियंस के सामने अपनी बात को रखा और लोगों को ये चीज़ें समझ में आई कि भैया वो मॉम की गुड़िया नहीं है, बोलना उसको भी आता है, उसके लिए अगर कोई बोलेगा तो वो जवाब देना जानती है। तो जिन्होंने कहा था ना सो कॉल्ड रंजना, तो भैया रंजना भी मैदान में है, भूलने की गलती मत कीजिएगा, ठीक है ना। जेठ जी आपकी जो भसुर हो तो भसुर की मर्यादा में रहिएगा, आपकी जो भाई की बहू है ना उसको बहुत अच्छे से बोलना आता है, तो आप ही की लैंग्वेज में आपको जवाब देगी अगर अब आपको कुछ भी आपने तिगड़मबाजी की, क्योंकि यही रंजना हमें चाहिए थी। manisha डरी सहमी हुई सी, सबको दिखता था कि manisha सिंपैथी गेन करती है, manisha के लिए बहुत कुछ बोला जाता है, बहुत मतलब दोनों बहुओं को ना कंबाइन किया जा रहा था कि मतलब इसको देखकर वो कॉपी करती है। ये चीज़ें ना बहुत ज़्यादा हो रही थी कि उसको देखकर वो कॉपी करती है, वो उसकी नकल उतारती है, वो चीज़ें ऐसा कुछ नहीं है। सबकी अपनी अपनी तासीर होती है शरीर की, और पांचों उंगली एक सार नहीं होती, सबके फिंगरप्रिंट्स पांचों उंगली के अलग अलग होते हैं। तो भैया इंसान एक जैसा कैसा हो सकता है? आप ओवर एक्टिंग कब तक कर लेंगे और कब तक किसी की कॉपी कर लेंगे? रियल में तो आपको सामने आना ही है ना, महीने, दो महीने, तीन महीने, पाँच महीने, छः महीने, साल भर तक आप किसी की नकल उतार सकते हैं, पर अपना अपना खुद का जो अपना जो अस्तित्व होता है ना, उसके अंदर इंसान को आना ही पड़ता है। कितने टाइम तक किसी की नकल उतार लेगा, कितने टाइम तक क्या कर लेगा। पर आज जो बात रंजना ने कही कि भैया अपने घर का काम करने में अगर आपको लगता है कि वो नौकरानी है, हमें आपके काम करने से कोई दिक्कत नहीं थी। हाँ, आपके जो कमेंट्स मैंने वीडियोस में पढ़े थे उसमें आपकी ट्रॉलिंग होने के नाते जो मुझे लगा वो मैंने अपने व्यूअर्स के साथ रखा है कि पूरे दिन जब भी कैमरा जाता है रंजना किचन में है, जब भी कैमरा जाता है रंजना ये कर रही है, जब भी कैमरा जाता है, मानते हैं भैया कि रंजना आपके घर की बहू है, पर उसको किचन से बाहर भी लेकर आइए, किचन से बाहर भी उसको दिखाइए, हम ये चाहते हैं। तो हमारी बात को समझने की कोशिश कीजिए। हम आपकी बहू को, छोटी बहू को बड़ी बहू के बीच में कंपेयर नहीं करते हैं, वो आपको आपके ऊपर छोड़ा हुआ है। और हाँ, इसी बात पे मैं एक बात आंटी जी को ज़रूर बोलना चाहूँगी, जिसने भी आपको ये कमेंट किया था ना कि आप चाहते हैं आपने आपने अपने बेटे बहू को घर से निकाला है, तो मैं अपने व्यूवर्स को ये बात बता दूँ कि आंटी ने बेटे बहू को घर से नहीं निकाला है। और पर इनका यह है कि जब ये घर से बाहर जाते हैं तो खुद से controversy क्रिएट करते हैं, चाहे बेटा हो, चाहे बहू हो, चाहे मम्मी जी हो या फिर चाहे भाई हो, ठीक है। ये अपने आप से controversy क्रिएट करते हैं, ये ऑडियंस को ये चीज़ें दिखाते हैं कि भैया अब मैं जा रहा हूँ तो यहाँ पर इस तरीके से होगा, अब आपको बाहर जाके entertainment, फुल टू entertainment मिलेगा, क्योंकि घर पे तो मैं कंटेंट दे आया हूँ, बाहर जाकर मुझे भी तो कंटेंट की ज़रूरत है। जब तक मैं उस उस जगह तक नहीं पहुँचूँगा तब तक के लिए तो कुछ चाहिए ना मुझे, तो बस वही चीज़ें चलती हैं। और जो बोला ना कि बहू, भैया आपसे पूछ के गए हैं नहीं गए हैं, तो इतना स्ट्रिक्ट तो आपको होना चाहिए ना कि आपसे आपके बगैर पूछे कोई घर से जा रहा है, आपके बगैर पूछे कोई ये कर रहा है, फिर किस बात की आपकी वैल्यू है? कैसी सास हैं आप जो अपने घर को नहीं संभाल रही हैं? आप मानते हैं बच्चों को स्वतंत्रता देनी आसान है, इजी है, दे दो, चलो ठीक है, तुम्हें जब आना है जब जाओ, जब आना है मत जाओ, पर एटलीस्ट इतनी जिम्मेवारी आप एज ए पेरेंट्स हैं, गार्जियंस हैं अपने बच्चों के, तो आपको इतना सोचना चाहिए कि वो अगर जा रहे हैं तो आपको बता के जाएं। इतना रूल्स तो भैया होटलों में भी फॉलो किया जाता है, ये तो आपका घर है, इसका मतलब खुद ने आपने इंसान अपनी वैल्यू ना खुद घटाता है। इतनी आज़ादी किसी को मत दो कि वो अपने आप ही हवा में उड़ने लगे और उसे लगे कि फिर उसके आगे पीछे कोई है नहीं और कुछ भी करो कुछ भी मत करो। तो इस बात से मैं आपकी आंटी जी बिल्कुल भी सहमत नहीं हूँ और ये एक गलत मैसेज गया सोशल मीडिया पे। इस चीज़ को आपको सुधार के आप अपनी वीडियोज़ में अच्छे से इसको क्लियर कीजिए। पेरेंट्स हो, पेरेंट्स की तरह रहिए, ठीक है। आप वार्डन मत बनिए, जो वार्डन वाला आपने कहा ना कि वार्डन थी मैं ये चीज़ें करती थी, नहीं भैया, हॉस्टल वाला कानून घर में नहीं चलता है। हॉस्टल हॉस्टल होता है, घर घर होता है। घर में पेरेंट्स होते हैं, माँ बाप होते हैं, उनकी रिस्पेक्ट होना तो वो घर सुरग रहता है। अगर उनका अनादर होने लगे तो वो घर नर्क बनते देर नहीं लगती है, ठीक है। मानते हैं आपको एक एक जो खुशी चाहिए, जो खुशी अब तक आप वंचित हैं, आप sachin manisha से एक्सेप्ट कर रहे थे कि वो आपको मिले, तो क्या पता आप sachin manisha से एक्सेप्ट कर रहे हैं और रंजना आपको वो खुशी दे दे। तो ऊपर वाले के हाथ में सब कुछ है, सबकी डोर है, जिसको जब उसको देना है वो उसको उसी टाइम पे देता है और उसने हर चीज़ का टाइम एक निर्धारित किया हुआ है, मुझे ऐसा लगता है। तो मेरे व्यूअर्स आपको क्या लगता है कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइएगा। मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। अपना और अपनों का ख्याल रखिएगा, दुआ में मुझे याद कीजिएगा। जय श्री कृष्णा, राधे राधे। और चैनल पे नए हैं तो subscribe कर लीजिएगा, प्यारा सा कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा, बेल आइकन ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा।
बाय, जय श्री कृष्णा, राधे राधे।